नमस्कार, मैं मनोज स्वागत करता हूँ आप सभी का। दोस्तों, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे तीस महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि हमने उपसर्ग और प्रत्यय से रखे हैं। इसमें से दोस्तों परीक्षा में एक दो प्रश्न जरूर रखे जाते हैं, आप इन प्रश्नों को एक बार जरूर देख लीजिएगा। अब जो समय चल रहा है अपना, वो चल रहा है रिवीजन का। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो साथ ही साथ लाइक भी कर दें। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, उपसर्ग और प्रत्यय होते तो सिंपल हैं, बट हमारा गलत हो जाता है। चलिए अब आपका गलत नहीं होगा, देख लीजिएगा। तीस प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन आपका है, उन्नति में कौन सा उपसर्ग है? उन्नति में चार ऑप्शन है, इसमें से एक आंसर आप लगा दीजिएगा, एक प्रश्न का आपका एक अंक होगा। चलिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, ए होगा इसका आंसर उत। ठीक है, सेकंड आपका आ गया, अभ्यर्थी में उपसर्ग बताइए। अभ्यर्थी में उपसर्ग बताइए। तो चार ऑप्शन आपके सामने फिर से हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा आपका सी। दोस्तों, प्रश्न नंबर दो का हमारा आंसर अभी था, अभी प्लस अर्थी। जो उपसर्ग होते हैं वो आगे लगते हैं और जो प्रत्यय होते हैं वो पीछे लगते हैं। यानी कि अभ्यर्थी है, अभी प्लस अर्थी, ठीक है, दोनों के जो अर्थ हैं वो निकलने चाहिए। अभी प्लस अर्थी होगा ये, तो ये अगला वाला जो शब्द है अभी, ये होगा आपका उपसर्ग, और जो ये पीछे लग रहा है ये होगा आपका प्रत्यय। आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर तीन क्या बोला हमारा कि दुष्कर्म में उपसर्ग बताइए। दुष्कर्म में उपसर्ग बताना हमें। तो चलिए इसका राइट आंसर आपका होगा दुष, बी ऑप्शन। नेक्स्ट है आपका, नजराना में कौन सा प्रत्यय है? नजराना में कौन सा प्रत्यय है? तो आपका राइट आंसर आपका होगा आना। बोलकर देखिएगा शब्द को, नजराना, राना, ठीक है, आना हो गया ना लास्ट में, तो आपका ऑप्शन हो गया सी। आगे चलेंगे, ममेरा। ममेरा में प्रत्यय बताइए। प्रत्यय पूछ रहा है तो यानी कि लास्ट का पूछ रहा है ना, तो आपका आंसर हो जाएगा ममेरा, एरा, ठीक है, सी ऑप्शन। मिठास में प्रत्यय है। चलिए मिठास में कौन सा प्रत्यय है? प्रत्यय मीन्स जो लास्ट में लिखते हैं, मिठास है ना, मिठास। तो आपका आंसर आ गया होगा सभी का, आई थिंक दोस्तों ए ऑप्शन आएगा सभी का।
आगे चलेंगे, पाचक में कौन सा प्रत्यय है? दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे बहुत ही सिंपल है, बट दोस्तों सिंपल ही आते हैं। प्रत्यय जो उपसर्ग होते हैं इसी तरह से पूछता है। पाचक में कौन सा प्रत्यय है? पाचक में प्रत्यय पूछ रहा है तो इसका आंसर हो जाएगा आपका इनमें से कोई नहीं। बोल के देखिए, पाचक अक आएगा ना इसका आंसर, अक, तो इसमें कोई सा नहीं है ना। नेक्स्ट है आपका आर्थिक शब्द में कौन सा प्रत्यय जुड़ा है? आर्थिक शब्द में कौन सा प्रत्यय जुड़ा है? आर्थिक, ठीक है, तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा आठ का बी। डिबिया में प्रत्यय, दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूपी पी की जो परीक्षा हुई थी रद्द होने गई थी पहले, तो उसमें से एक प्रश्न आया था, डिबिया में जुड़े प्रत्यय को अलग कीजिए। डिबिया में जुड़े प्रत्यय को अलग कीजिए। डिबी ईया, ईया है ना लास्ट में, बी ऑप्शन हो जाएगा आपका। सिर्फ दोस्तों आपको इसमें क्या होता है, शब्दों को सही रूप से पढ़ना होता है, आप तो उपसर्ग और प्रत्यय आसानी से निकाल सकते हैं। सौंदर्य में प्रत्यय बताइए। प्रश्न नंबर दस है आपका, सौंदर्य में प्रत्यय बताइए। तो चलिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ। आंसर होगा यह, ठीक है। अगर इसको यह को तोड़ेंगे तो हम आधा यह और प्लस ए आएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, ये, ये ऑप्शन आपका हो जाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक भी कर देंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है आपका, बदकार में कौन सा उपसर्ग है? बदकार में कौन सा उपसर्ग है? तो बदकार उपसर्ग, तो दोस्तों अगर यहाँ पर ब है ना तो यहाँ पर पहला ऑप्शन हो जाएगा, लेकिन इसमें व बना रखा है तो ब बना लीजिएगा इसको बदकार। आगे है संतोष में उपसर्ग बताइए, ठीक है दोस्तों, इसका आंसर ए ही रहेगा, बदकार, ठीक है। संतोष में उपसर्ग बताना आपको, उपसर्ग, तो इसका आंसर आप लगाएंगे सम प्लस तोष, ठीक है, बी ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा। उल्लास में उपसर्ग छाटिए, उल्लास में उपसर्ग छाटिए, तो उत प्लस लास, थर्ड ऑप्शन होगा इसका। अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग, यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि अध्यक्ष में से उपसर्ग अलग कीजिए, तो आपका आंसर क्या आ जाना चाहिए, फटाफट लगा दीजिएगा सभी लोग आंसर क्वेश्चन नंबर चौदह का। ओके, ए ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा, अधि प्लस अध्यक्ष में उपसर्ग जो होगा आपका अधि, अधि जो है आपका उपसर्ग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर। नेक्स्ट है, अत्याधिक में कौन सा उपसर्ग है? अत्याधिक में कौन सा उपसर्ग है? अति प्लस अधिक, यहाँ पर सी ऑप्शन होगा आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला हमारा, दुर्गुण में उपसर्ग बताइए, दुर्गुण में उपसर्ग बताइए। चलिए इसका आंसर पहला हो जाएगा ए ऑप्शन। और नेक्स्ट है आपका, अवनति में कौन सा उपसर्ग है? अवनति में कौन सा उपसर्ग है? तो अब आंसर हो जाएगा इसका बी ऑप्शन। दोस्तों ये जो क्वेश्चन आने वाला है क्वेश्चन नंबर अठारह, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको माइंड में बिठा लीजिएगा। उपमंत्री में कौन सा उपसर्ग जुड़ा है? उपमंत्री में, तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर उप, ऑप्शन नंबर डी आपका हो जाएगा उप। मरियल में कौन सा प्रत्यय जुड़ा है? मरियल प्रत्यय, प्रत्यय की बात पूछ रहा है तो आप इसका आंसर लगा कर आएंगे बी ऑप्शन ई एल है। ठीक, लठैत में मूल शब्द और उपसर्ग को अलग कीजिए। क्वेश्चन नंबर आपका है बीस, लठैत में मूल शब्द और उपसर्ग को अलग अलग कीजिए। तो इसको कैसे करेंगे हम दोस्तों? लठैत में मूल शब्द और उपसर्ग को अलग कीजिए, तो यहाँ पर लठ प्लस ऐत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर क्या होगा आपका? बी ऑप्शन, लठ प्लस लाठी प्लस ऐत, है नहीं, लठ नहीं लाठी प्लस ऐत। क्योंकि दोस्तों इसमें थोड़ा कन्फ्यूजन रह जाता है आप लोगों को, जो लठ होता है इसको लठ भी बोलते हैं और लाठी जो है इसका सही रूप होता है। अलमारी में प्रत्यय है या आलमगीर, ठीक है, क्वेश्चन है आपका, सॉरी फ्रेंड्स, आलमगीर में प्रत्यय है, आलमगीर में प्रत्यय है, तो आपका आंसर हो जाएगा गीर, पहला ऑप्शन आपका हो जाएगा। कम्युनिस्ट शब्द में कौन सा प्रत्यय है? आंसर है आपका ईस्ट। घूसखोर में कौन सा प्रत्यय है? घूसखोर में कौन सा प्रत्यय है? तो खोर यानी कि लास्ट का पहला ऑप्शन। तैराक में प्रत्यय बताइए, तैराक में प्रत्यय बताइए। क्वेश्चन नंबर चौबीस, आग हो जाएगा। ससुराल में कौन सा प्रत्यय है? ससु प्लस राल, ससु प्लस आल, ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस राइट आंसर आपका हो जाएगा ए ऑप्शन। और अपकीर्ति में उपसर्ग छांटिए, अपकीर्ति में उपसर्ग छांटिए, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, तो आपने छांट दिया होगा बिल्कुल, अप हो जाएगा यहाँ पर, कुछ ज़्यादा भारी वाली बात नहीं है। अपशिष्ट में कौन सा उपसर्ग है? क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है आपका, अपशिष्ट में कौन सा उपसर्ग है?
चलिए दोस्तों, इसका आंसर आपका ए हो जाएगा, अभी प्लस ईस्ट। निर्धन में उपसर्ग बताइए, निर्धन में उपसर्ग बताइए, तो निर्धन का जो उपसर्ग हो जाएगा निर प्लस, हाँ उपसर्ग पूछ रहा था, निर हो जाएगा। पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा, दूसरा सही होगा, तीसरा गलत होगा, यानी कि आंसर आपका हो जाएगा बी ऑप्शन। निरोग में उपसर्ग बताना आपको, निरोग में उपसर्ग तो आप सी ऑप्शन लगा कर आएंगे। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। अतियुक्ति में उपसर्ग छांटिए, अतियुक्ति में उपसर्ग छांटना है आपको, तो ए हो जाएगा यहाँ पर। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो सेकंड पार्ट इसका जल्द ही अपलोड होगा, उसमें कुछ इससे हार्ड क्वेश्चन रखे हुए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और कैसी लगी वीडियो ये भी बताइएगा, अपना स्कोर तो मेंशन कीजिएगा। दोस्तों थर्टी में से I think दोस्तों सभी के eight twenty eight, twenty nine और ट्वेंटी सेवन से कम नहीं जाने वाले, क्योंकि ये तो दोस्तों बेसिक है। ठीक है, बस बट रिवीजन कराया था हमने। Thank you friends.